एहंकार करने पर इंसान की प्रतिष्ठा, वन्स, वैभाव तीनों ही समाप्त हो जाते हैं। जीवन में कभी भी किसी से अपनी तुलना मत कीजिए। आप जैसे हैं सर्वस्रेष्ठ हैं, बुरे कर्म करने नहीं पड़ते हो जाते हैं। और अच्छे कर्म होते नहीं करने पड़ते हैं। जो अपने मन पर नियंत्रर नहीं रखता, वो स्वयम का स्नय सत्रू बनता जाता है। स्वार्थ संसार का एक ऐसा कुवा है, जिसमें गिर कर निकल पाना बड़ा कठिन होता है। बुद्धिमान बैक्ति को समाज कल ल्यान के लिए बिना असक्ति के काम करना चाहिए। सेहत के लिए योग और किसी की जरुवत पर सहयोग, दोनों से ही जीवन बदलता है। आक्म ज्यान की तलवार से काट कर अपने हिर्दय से अज्यान के संदेह को अलग कर दो। दुष्ट लोग अगर समझाने मातर से समझ जाते तो यकीन मानों, महाभारत कभी न होता। मनुस्य अपने विश्वास से निर्मित होता है, जैसा वो विश्वास करता है, वैसा वो बन जाता है। मान अपमान लाभानी खुश हो जाना या दुखी हो जाना या सब मन की सरारत है जिसे तुम अपना समझ कर मंगन हो रहे हो बस यही प्रसनता तुम्हारे दुखों का कारण है उस इंसान का मंजल से भटक जाना तैं है जिसकी संगत में नाकरात्मक लोग रहते हैं प्रेम सदेव माफी मागना पसंद करता है और एहंकार सदेव माफी सुनना पसंद करता है। सिर्फ दिखावे के लिए अच्छा मत बनो। मैं आपको बाहर से नहीं बलकि भीतर से जानता हूं। ब्यक्ति जो चाहे बन सकता है यदि विश्वास के साथ इच्छी तवस्तु पर लगातार चिंतन करे। सब्द उतने ही बाहर निकालने चाहिए जिन्हें वापिस भी लेना पड़े तो खुद को तकलीफ ना हो। परायों को अपना बनाना उतना मुश्किल नहीं है जितना अपनों को अपना बनाये रखना होता है। इंसान की सोच ही उसकी सबसे बड़ी पहचान है वरना दुनिया में एक नाम के बहुत इंसान मनुस्य का जीवन केवल उसके कर्मों पर चलता है। जैसा कर्म होता है वैसा उसका जीवन होता है। जीवन में वाडी को सयम में रखना अनिवार है। क्योंकि वाडी से दिये गए घाव कभी भरे नहीं जा सकते। एक बार माफ करके अच्छे बन जाओ। पर दुबारा उसी इंसान पर भरोसा करके बेवकूफ कभी न बनो। ना हार चाहिए ना जीत चाहिए। जीवन में अच्छी सफलता के लिए परिवार और कुछ मित्रों का साथ चाहिए। रिस्तों को निभाने के लिए वक्त निकालिए। कहीं ऐसा ना हो जाए जब आपके पास वक्त हो तो रिस्ता ही न बचे। जीवन में आधे दुख इस वज़े से आते हैं क्योंकि हमने उनसे आसाएं रखी हैं जिनसे हमें नहीं रखनी चाहिए थी। जिन्दगी में सब कुछ खत्म हो जाना जैसा कुछ भी नहीं होता। हमेशा एक नई सुरुगात हमारा इंतजार कर रही होती है। लोग कहते हैं अपनों के आगे जुक जाना चाहिए। किन्तु सच बात तो ये है जो अपने होते हैं वो कभी छुकने नहीं देते। लौड किसना जी की ये विचार आपको कैसे लगे। कमेंट बोक्स में जरूर बताइएगा। अगर आप चाहते हैं कि इसी तरीके की वीडियो और बनाई जाए तो आप हमारे वीडियो पर बस लाइक कर देंगे तो हम समझ जाएंगे आपका संकेत है और भी वीडियो इस तरीके की बनानी की। तो हम इस वीडियो को यही पर समाप्त करते हैं मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए जै ही जै भारत